मरीजों के लिए एक राहत भरी खबर आई है। अब मरीज को अपना इलाज कराने के दौरान दवाई में ज़्यादा पैसे खर्च नहीं करने पड़ेंगे। जब भी मरीज़ किसी बीमारी से संबंधित डॉक्टर के पास इलाज कराने जाते हैं तो डॉक्टर महँगी दवाई यानी ब्रांडेड दवाई लिख देते हैं। कि कभी कभी ऐसी दवाई जो किसी भी केमिस्ट पर उपलब्ध नहीं होती है, ऐसी दवाई डॉक्टर लिख देते हैं। ऐसे में जो डॉक्टर दवाई लिखे हैं उन्हीं के डॉक्टर के केमिस्ट से दवाई लेनी पड़ती है। और कई गरीब मरीज ऐसे होते हैं जो महँगी दवाई की वजह से अपना इलाज नहीं करा पाते हैं। ऐसे में ऐसे लोगों के लिए काफ़ी अच्छी राहत भरी खबर आई है। क्या है पूरी खबर, हम आपको इस वीडियो में आगे विस्तार से बताते हैं। दरअसल राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग यानी एनएमसी ने डॉक्टरों के लिए बनाई गई पेशेवर आचार संहिता में यह प्रावधान किया है कि डॉक्टर अपने मरीजों को महँगी यानी ब्रांडेड दवाई नहीं बेच सकेंगे। हालाँकि डॉक्टरों को अपने मरीज के लिए दवा बेचने की मनाही नहीं है। यानी एनएमसी की हाल में जारी आचार संहिता के मसौदे में कहा है कि डॉक्टर दवा की खुली दुकान नहीं चला सकते हैं और ना ही मेडिकल उपकरण बेच सकते हैं। सिर्फ उनको दवाएँ बेच सकते हैं जिनका इलाज वो खुद कर रहे हैं, लेकिन उन्हें सुनिश्चित करना होगा कि मरीजों का शोषण नहीं हो। आपको बता दें कि आज़ादी से पूर्व बने तमाम कानूनों में डॉक्टरों को मरीजों को दवा देने की अनुमति है। तब दवा की दुकानें कम होती थी। विश्व स्वास्थ्य संगठन भी इसकी अनुमति देता है। यह प्रावधान इसलिए किया गया है क्योंकि डॉक्टर घर जाकर भी मरीज का इलाज करते हैं। बाद में मेडिकल स्टोर बढ़ान बढ़ने से बड़े शहरों में खुद के दवा बेचने का प्रचलन कम हो चुका है। छोटे शहरों में अब भी डॉक्टर मरीजों को देखते हैं और दवा भी बेचते हैं। वहीं एक वर्ग डॉक्टरों द्वारा दवा बेचने को सही नहीं मानता, क्योंकि डॉक्टर महँगी ब्रांडेड दवाएँ ही रखते हैं और मरीजों को उसे लेने पर विवश होना पड़ता है, जबकि मेडिकल स्टोर पर जेनरिक दवाएँ खरीदने का भी विकल्प होता है। वहीं दूसरे यदि किसी बीमारी की पाँच दवाएँ हैं और डॉक्टर के पास कम असरदार दवा है तो वह अपनी बिक्री बढ़ाने के लिए उसी दवा को लिखता है। हालाँकि इसके पक्ष में तर्क देने वाले कहते हैं कि उपचार कर रहा डॉक्टर यदि मरीज को दवा भी बेचता है तो मरीज का समय बचेगा। वहीं एनएमसी ने मसौदे में कहा कि डॉक्टर कोई भी दूसरे डॉक्टर द्वारा लिखी दवा बेच नहीं सकता है, वह जेनरिक दवा ही लिखेंगे और बेचेंगे। यानी कि डॉक्टर ऐसी दवाई लिखे जिसे सभी केमिस्ट पर उपलब्ध हो और मरीज़ को अपना इलाज के दौरान जो दवाई डॉक्टर लिखते हैं उसे खरीदने में आसानी हो, महँगी सी महँगी दवाई वो ना खरीदे। डॉक्टर को लेकर ये एक चेतावनी दी गई है कि डॉक्टर जो है अब केमिस्ट ना खोले, यानी कि जिस तरह से एक बिजनेस होता है, केमिस्ट लोग खोलते हैं, वहाँ पे सारी दवाएं उपलब्ध होती है। ऐसे में डॉक्टर भी केमिस्ट खोल के सारी दवाई उपलब्ध कराते हैं और महंगी ब्रांडेड दवाएं रखते हैं। इस वजह से लोगों को, मरीज़ों को अपना इलाज में दवाई खरीदने के दौरान काफ़ी परेशानी होती है और वो अपना महंगी दवाई खरीदना पड़ता है। इसको लेकर जो है अब जेनरिक दवाई कहा गया है कि डॉक्टर जेनरिक दवाई लिखे जिससे मरीज़ को आसानी हो द, द, अपना इलाज कराने में और महंगी दवाई ना खरीदने पड़े, क्योंकि जेनरिक दवाई जो है मेडिकल पे भी उपलब्ध होती है और सस्ती दवाई होती है। तो ऐसे ही तमाम खबरों के लिए आप बने रहे The India Top के साथ। धन्यवाद।